अब रोगों मैं इसके पाटर सीने नीरो थेरपिस्ट मैं आपको बताने जा रहा हूं आज जिन लोगों को फेट की समस्या रहती है गैस एस्टी पेसर रहता है उनको सबसे पहले अपने खान पान को ठीक कटना चाहिए खान पान में जैसे हमें समय से खाना खाना है लेट खाना नहीं खाना और दूसरा ना ज्यादा खाना है ना कम खाना है जितना हमें जरुवता उसक रहा और किसरा है कि पानी की मात्रा ज्यादा लेनी है पानी ज्यादा पीना है और तलेवी यह फ्राइट चीजें कम खानी है तो जिनको भी पेट की समस्या है उनको इन शाली चीजांगा मेटने की जरुबत हैं एक चोटा सा टीपमेंट सेंग। एक पॉइंट स हैं और कैसे करना आ हैं वह देखेगे तो आप झी से पिसी को भी पेट की सबस्सया है तो अपनी यह पिडली ऐसे ऐसे दवा सकते हैं अपने आप यह देखेंगे ऐसे यहां मैंने दवाया ऐसे ऐसे दोनों साइड दवानी है ऐसे ठीक है इसको दवाया और फिर इसको दवाया ठीक है तो देखेंगे पेट की समस्या के लिए और एक छोटा साथ इप्रेंट्स है इससे जो हम आसे लेवल गब लगते हैं विजल्ट्स का देखना है कैसे करवाएं सबसे पहले आजब कणे करगेशें आजय के पिल्लो लगाना है और एक पिल्लों आप उपर मैं आ ईसके रखना है और इपको टर्म करना है सबसे अब कर्चिया और यह वहने कर दो कर एदेसे करें यह तरह से यह राम बार पॉंट्स है एक कम करने के लिए तो आप इसको करोगे तो आपको एसिट यो समस्या है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी देखेंगे कैसे करना है सबसे पहले एक पैर से हाथ से अगर पैर से नहीं कर सकते तो आप से कर सकते यहां ऐसे प्रसर देना है और दूसरा पैर उपर रखना है मैंने चेयर पर सपोर्ट ले रखी है 6 सेकंड और यहां फिर 6 सेकंड के लिए और यहां 6 सेकंड के लिए तीन जगह यह प्रसर देना है 6-6 सेकंड और यह तीन बार देना है यह तीन बार देंगे ऐसे और उसके बाद थोड़ा सा ऐसे वहां के मसल्स को रिलेक्स करेंगे और नीचे तक ब्लैड सप्लाई करेंगे कुछ नहीं कर सकते हैं तो घर में इतना कर सकते हैं इस पॉइंट से आपका एसेट धीर धीर करकी डेवल में आ जाएगा और आपको गया सेटी पेटी समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी तो आपने अगर अवारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज ज़रू झाल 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